बाहर से एकदम क्रिस्पी और करारे, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट एंड जूसी। अस्सलाम वालेकुम, आज हम बनाएंगे fry fish या फिर आप इसको मछली के पकौड़े भी बोल सकते हैं, बनाने की रेसिपी। बहुत ही ज़बरदस्त ये मछली के पकौड़े बनकर तैयार होंगे, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। fish fry या फिर fish के पकौड़े भी आप इसको बोल सकते हैं। बनाने के लिए हमें चाहिए है मछली। तो मैं यहाँ पर बोनलेस fish का इस्तेमाल कर रही हूँ। मार्केट में बहुत आसानी से आपको मिल जाती है बोनलेस fish, लेकिन आप चाहें तो जो fish बोन्स के साथ आती है यानी कि कांटों के साथ आती है उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मछली को किस तरह से धोना है इसका तरीका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। अब हम एक मैरिनेट तैयार कर लेंगे, यानी कि fish को fry करने के लिए एक मसाला तैयार कर लेंगे। एक बोल में एक टीस्पून अदरक और एक टीस्पून लहसुन का paste डालेंगे और एक टीस्पून या फिर टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। एक टीस्पून कुटी हुई या फिर पिसी हुई लाल मिर्च डालेंगे। वन बाय फोर टीस्पून हल्दी का पाउडर, एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और एक टीस्पून चाट मसाले का पाउडर डालेंगे। एक टीस्पून डालेंगे कुटा हुआ साबुत धनिया, ये भुना हुआ नहीं है, सिर्फ कुटा हुआ है। और ये कसूरी methi डालेंगे। तो कसूरी methi को हल्का सा रोस्ट करके हाथों से क्रश करके यूज़ करते हैं तो इसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छे से आता है। और एक टीस्पून डालेंगे ज़ीरे का पाउडर और आधा टीस्पून garam masala का पाउडर। थोड़ा सा रेड ऑरेंज फूड कलर डालेंगे जो कि ऑप्शनल है, आप नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। अब तकरीबन एक टेबल स्पून नींबू का रस डालेंगे। इन मसालों की बाइंडिंग के लिए एक टेबल स्पून डालेंगे बेसन, जिसको मैंने भूना नहीं है, सिंपल यूज़ कर रही हूँ। और दो टेबल स्पून चावल का आटा डालेंगे। चावल का आटा नहीं मिल रहा है तो कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी और इसका एक गाढ़ा सा घोल बनाएंगे। तो यहाँ पर हम जो पानी यूज़ करेंगे वो तकरीबन वन बाय फोर कप यानी कि चार टेबल स्पून पानी का इस्तेमाल करेंगे। घोल जो है ये गाढ़ा रहना चाहिए, बहुत पतला नहीं होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से ये हमारा बहुत ही टेस्टी और बहुत मज़े का एक मैरिनेट तैयार है। बहुत चटपटा सा ये मैरिनेट बनकर तैयार होता है। तो इस तैयार करे हुए मैरिनेट में हम डाल देंगे मछली के पीसेस। तो सारी मछली जो कि हमने ली है, मैंने यहाँ पर 500 ग्राम के करीब बोनलेस fish ली हुई है, ये हम इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे। ये सारा मसाला मछली के हर पीस पर बहुत अच्छे से कोट हो जाए तब तक इसको मिलाइएगा। तो बेस्ट यही है कि आप हाथों का इस्तेमाल करिएगा क्योंकि चम्मच से ये बहुत अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगा। तो मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स करके आपको इसके रिजल्ट दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मसाला बहुत अच्छे से मछली के हर पीस पर कोट हो चुका है। अब हम इसको रेस्टिंग के लिए रख देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा ओवरनाइट, यानी कि जितना आपके पास टाइम है उस हिसाब से आप इसको मैरिनेशन के लिए रख सकते हैं। लेकिन टाइम नहीं है तो कम से कम आधे घंटे तो मैरिनेट कर लीजिएगा, जिससे कि मछली में अंदर तक टेस्ट आता है और वो फीकी नहीं लगती है।
इसमें मैं थोड़े से हरे धनिए के पत्ते और थोड़ी सी बारीक काट कर हरी मिर्च भी डालूंगी, जिसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जब तक हमारा मछली का ये मिक्सचर रेस्ट कर रहा है, मैरिनेट हो रहा है, तब तक हम इसके साथ सर्व करने के लिए एक मज़ेदार सी चटनी बना लेते हैं, जो कि किसी भी fry आइटम के साथ बहुत अच्छी लगती है, चाहे वो मछली हो या फिर चिकन हो या फिर कोई भी वेज कटलेट भी हो, उसके साथ भी आप इस चटनी को बना सकते हैं। तो इस चटनी को बनाने के लिए हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें डालेंगे एक मुट्ठी के करीब हरा धनिया, साथ में चार से पाँच हरी मिर्च या फिर टेस्ट के हिसाब से आप डालिएगा। साथ में डालेंगे आधा टीस्पून इसमें नमक, वन बाय फोर टी स्पून डालेंगे लहसुन का पेस्ट और दो टेबल स्पून डालेंगे इसमें दही। साथ में जाएगा इसमें एक टीस्पून नींबू का रस। बग़ैर पानी डाले इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। पानी मत डालेगा वरना फिर चटनी पतली हो जाएगी। तो ये देखिए मैंने इसको बग़ैर पानी डाले पीस लिया है और हमारी बहुत ही मज़ेदार चटनी बनकर तैयार है। रख देते हैं इसको एक साइड में। अब हम मीडियम फ्लेम पर तेल को गर्म करेंगे। जब तेल प्रॉपर मीडियम हॉट हो जाएगा, हम इसमें मछली के पीसेस एक एक करके ड्रॉप कर देंगे। इस टाइम पर गैस की फ्लेम को लो और मीडियम कर दीजिएगा और एक मिनट के लिए इसको टच नहीं करेंगे। जब मसाला इसके ऊपर फर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसकी साइड बदलेंगे और इसको fry करेंगे। अब हमें इसको लो और मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः मिनट के लिए fry करना है। ये बहुत जल्दी fry हो जाती है क्योंकि ये बोनलेस fish भी है और फिर ये मछली है। मछली तो वैसे ही आपको पता है बहुत जल्दी गल जाती है। तो बस चार से पाँच मिनट साइड्स को टर्न करते करते मैंने इसको fry कर लिया है और इसको जब तक fry कर लेंगे जब तक ये गोल्डन और क्रिस्प नहीं हो जाती है। लास्ट के एक मिनट गैस की फ्लेम को आप हाई कर सकते हैं जिससे कि इसमें अच्छा सा कलर आ जाए। तो इस तरह से हमारी fish fry हो चुकी है और आप देख सकते हैं बहुत अच्छा इसमें कलर आ चुका है। और बस अब हमें इसको एक एब्जॉर्बेंट पेपर पर निकाल लेना है। आप देख सकते हैं मछली कितने अच्छे से fry हुई है और मसाला बिल्कुल भी इसके ऊपर से नहीं उतरा है और बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी ये fish fry बनकर तैयार होती है। तो अब सर्दियों का मौसम आ रहा है और सर्दियों में मछली खाने का अपना एक अलग ही लुत्फ़ होता है, अपना एक अलग ही मज़ा होता है। तो इस रेसिपी को आप ट्राई करें और मुझको अपनी फ़ीडबैक ज़रूर दें, आपकी fish fry या फिर fish पकौड़ा कैसा बना। बहुत ही क्रिस्पी, टेस्टी और मज़ेदार fish fry रेडी है। इसको आप इस चटनी के साथ सर्व करें, साथ में लें थोड़ा सा नींबू और अनियन रिंग्स, बहुत मज़ा आने वाला है। रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मेरे फेसबुक पेज को भी प्लीज़ ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, जहां पर आपको मेरी लेटेस्ट रेसिपीज़ की अपडेट्स मिलती रहेंगी। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।